हाई गाईस वालकॉम पैक आप सभी का अपने चानल पे बहुत कि ज़दा स्वाथ है आज की इस वीडियो में हम बात कने वाले हैं आइफोन 16 एंड 16 प्रो में जो आपको बैटरी की चार्जिंग लिमिट देखने को मलती है आप उसे कैसे किसी भी आइफोन में इनेबल कर सकत हो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो यह आइफोन 16 प्रो का स्क्रिंशॉट यहां पर आप देख सकते हो जो कि यहां पर आपको 80 परसंट 85 परसंट 90 परसंट 95 और 100 परसंट की जो लिमिट आप्शन है वो देखने को मल जाती है तो आप सभी अपने आइफोन में इस सेम आप्शन को कैसे नेबल कर सकते हो ताकि आपका जो डिवाइस है वो आपके चार्जिंग साइकल को इतनी जल्दी काउंट ना कर सके और आपकी बैटरी हल्थ को मेंटेन करके रख सके तो इसलिए आपल ने यह जो चार्जिंग लिमिट का आप्शन है वो आइफोन 15 प्रो एंड 16 प्रो में अड़ करा है सो विडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ सो फर्स्ट अफॉल गाइस इस पुसेस में आपको शॉर्टकर्स की अप्लिकेशन की यूज करनी है अगर आपके डिवाइस में यह अप्लिकेशन अवेलबल नहीं है तो आप क्रेट करनी है 85 और 95 तो 85 और 95 की आप लिमिट कैसे क्रेट कर सकते हो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको प्लस के बटन पर टैप करना है और यहाँ पर आपको देखने ही को मिलेगा बैटरी लावल तो आपको यहाँ से बैटरी लावल को सबसे पहले स्लेट करना है जैसे यह भी यहाँ पर change होता है हमें इसको यहाँ पर 85 की उपर लाके stop कर दिना है तो यह 85 equals की उपर आपने tap करना है आपको इसे run immediately की उपर tap कर दिना है ताकि कोई भी आपको notification प्रोवाइड ना कर सेके आपके advice तो यहाँ पर आपको run immediately को tap करना है और notify when run की option को off कर देना है और यहाँ से आपको equal select करना है 85 की उपर उसके बाद आपको next बटन पर tap करना है यहाँ पर आपको speak text की उपर enter कर देना है 85% तो जैसे यहाँ पर 85% type करोगे साथ ही में आपको type करना है charged जैसे यहाँ पर आपको charged type करोगे आपको यहाँ पर यह जो device आपने tap करा है जो भी word आपने tap करें वो आपका device जो है वो यहाँ पर आपको बोल कर सुनाएगा कुछ इस तरीके से तस आपको यहाँ पर done के बटन पर tap करना है और यहाँ पर आपको play बटन देखने को मल जाता है तो आप यहाँ से play करके सुन सकते हो तो इस तरीके से आपका जो device है वो यह बोलेगा 85% charged iPhone और आप अपने device को plug out कर सकते हो उस time के उपर तो आपको done के बटन पर tap कर देना है तो जैसे मेरा device 85% battery level पर आएगा मेरा जो device है वो मेरे को बोल कर बताएगा कि आपका जो device है वो 85% battery के उपर आ चुका है और आप अपने device को plug out कर सकते हो तो ऐसे आपको ध्यान में रहेगा कि आपका जो device है वो इसने 85% limit जो है वो complete कर ली है और आपको इसे plug out करना है इस तरीके से आप किसी भी iPhone में iPhone 16 की तरह जो है battery limit create कर सकते हो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी सो मलते हैं गाईज अगली वीडियो में So thanks for watching Thank you so much